Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से Bihar STET से संबंधित है। जैसा कि आप जानते हैं, Bihar STET का एग्जाम ऑनलाइन होने जा रहा है, तो ऑनलाइन एग्जाम देने से पहले आपको एक बार MOCK TEST जरूर ट्राई करना चाहिए। तो MOCK TEST कैसे दे सकते हैं, तो उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहे हैं, वहाँ क्लिक करके डायरेक्ट आप MOCK TEST ट्राई कर सकते हैं। साथ में कमेंट बॉक्स में भी लिंक दे देंगे, वहाँ से भी क्लिक करके दे सकते हैं। वैसे हम आपको बता दें कि इसके लिए आप ऑफिशियल साइट से भी जा सकते हैं। चलिए हम लाइव देखते हैं कि ऑफिशियल साइट से कैसे आप MOCK TEST दे सकते हैं। सबसे पहले आपको इस एड्रेस पे जो आपके सामने दिख रहा है B S C B S T T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन, इस पे जाना होगा। हम इस पे क्लिक भी कर देते हैं, कोई भी ब्राउजर आप ले लीजिए, उसमें ये एड्रेस डालिए और इंटर बटन दबाइए। हमने आपके सामने इंटर दबाया और ये साइट अभी रिफ्रेश होकर आपके सामने खुलेगा। देखिए इस तरह का विंडो आपके सामने खुल के आएगा। हो सकता है ये विंडो आपके सामने नहीं खुले। क्यों नहीं खुलेगा? क्योंकि बहुत दिन से आप B S C B S T T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन खोलते हुए आए हैं, तो उसका कुछ कुकीज़ वगैरह होते हैं, कुछ हिस्ट्री होता है जो अपने पास सेव कर लेता है क्रोम ब्राउज़र वगैरह। तो हो सकता है ये आपके सामने नहीं खुले, 24 घंटे या 12 घंटे में जो आपके सामने ये दिख रहा है ये ज़रूर दिखेगा। नहीं तो आप किसी अन्य ब्राउज़र में भी आप ट्राई कर सकते हैं, वहाँ पे देख सकते हैं। नहीं तो कुकीज़ और हिस्ट्री क्लियर कर दीजिएगा तो ये दिखना चालू हो जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या क्या अपडेट आया है। तो अपडेट सबसे पहले यहाँ तीन नौ दो हज़ार बीस को क्लिक here पे अगर क्लिक करते हैं तो इस तरह का पीडीएफ आपको मिलेगा। इसके बारे में भी हम बता चुके हैं, एक विज्ञप्ति हमने दिखाया था आपको, पूरा विज्ञप्ति जारी किया गया था, तो उसके बारे में सारा कुछ हमने बताया था। वही चीज़ है, ये ऑफिशियल लेटर है इनका। और इसमें कुछ लोगों का परेशानी है कि सर मेरा खो गया है, जो जब ADMIT CARD डाउनलोड करते हैं तो मेरा जो एप्लीकेशन नंबर वगैरह खो गया, तो आप हेल्प ले सकते हैं। यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस मिल जाएगा। जब इसको स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस मिल जाएगा। यहाँ देखिए, थोड़ा सा स्क्रॉल और कर देते हैं ताकि बीच में आपको दिखे। ये देखिए, ये जो ईमेल एड्रेस है आपके सामने B S C B dot S T E T help desk at the rate Gmail dot com, इस पर जाके आप आराम से ईमेल कर सकते हैं। जो भी परेशानी है, ये दोनों बिंदु नहीं होगा, बी एस सी बी से चालू है ये, जो भी परेशानी है वो इनको बता सकते हैं, मे बी ये हेल्प करें आपको। इन्हें मेल कर दीजिए, आपके पास नहीं है तो। वैसे हम आपको बता दें कि आपके ईमेल में जो भी ईमेल एड्रेस आपने दिया था एप्लीकेशन भरते समय वहाँ होगा, और साथ में आपके मोबाइल, मोबाइल पे भी होगा। इसके अतिरिक्त आपको आज मैसेज भी आया होगा उस नंबर पे जिससे आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा, तो मैसेज भी देख लीजिए। ईमेल भी आपको मिला होगा, आपको डियर कैंडिडेट करके ईमेल भी भेजा जा रहा है, मैसेज भी भेजे जा रहे हैं।
दो दो बार मैसेजेस आ रहे हैं तो आप आराम से देख सकते हैं डियर कैंडिडेट करके पूरा मैसेज लिखा गया है। तो हमको नहीं लगता कि आपको कोई परेशानी होता होगा, उसमें एप्लीकेशन नंबर आपको मिल जाएगा और डेट ऑफ बर्थ तो आपको याद ही होगा, तो आराम से आप लॉग इन कर सकते हैं। फिलहाल ये पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं, इसके बारे में वीडियोस हमने ऑलरेडी बना रखा है। इसके बाद हम चलते हैं, तो पहला हमने बताया था इसके बारे में, यहाँ क्लिक करने के बाद वो पीडीएफ डाउनलोड होगा। दूसरा है click here to download admit card for online re examination at STET 2019। जब इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका इस तरह का विंडो खुल के आएगा। यहाँ पे ये एड्रेस है, इस एड्रेस को नोट कर लीजिए। यहाँ से ये एड्रेस है आपका, इस एड्रेस को डालते हुए भी इस तरह का विंडो आपको खुल जाएगा। यहाँ पे आपको क्या डालना है, एप्लीकेशन नंबर डालना है। इस पे हमने वीडियो बना दिया है। एप्लीकेशन नंबर यहाँ डालिएगा, यहाँ डेट ऑफ बर्थ डालिएगा। डेट ऑफ बर्थ आपका डी डी एम एम और फोर टाइम वाई लिखा गया है, यानी दिन का दो अक्षर होगा, ग्यारह होगा तो ग्यारह, एक होगा तो जीरो एक लगा दीजिएगा, चाहे तीन होगा तो जीरो तीन। एम एम मंथ होगा, मंथ में दो अंक होना चाहिए। अगर दो अंक नहीं हो रहा है, जैसे जनवरी फरवरी मार्च है तो मार्च का लिखना हो जीरो थ्री लिख दीजिएगा। अगर दस के अबव जाता अक्टूबर नवंबर दिसंबर, जैसे दिसंबर जाता है तो बारह लिख दीजिएगा। इसके बाद वाई होगा तो उन्नीस सौ जितना भी हो, उन्नीस सौ है चाहे जो भी है, उन्नीस सौ के बाद वन नाइन, और जो भी आपका उम्र है जैसे नब्बे है वन नाइन नाइन जीरो वो साल लिख देंगे और लॉगिन पे क्लिक करेंगे, आप अपना ADMIT CARD डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ लोगों को परेशानी है कि सर जो मेरा ADMIT CARD है केवल एक पेपर का शो हो रहा है, दूसरा पेपर शो नहीं हो रहा है। तो देखिए आपका दूसरा पेपर भी शो हो रहा है। जब यहाँ पे पिछला वीडियोस में देखिए लास्ट में हमने बताया दोनों पेपर के बारे में, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो पहला ADMIT CARD हो गया, दूसरा नीचे वाला है कुछ, तो नीचे वाले पे क्लिक कीजिएगा तो नीचे वाला का इन्फॉर्मेशन मिलेगा, ऊपर वाले पे ऊपर वाला का इन्फॉर्मेशन मिलेगा। तो दो है, दोनों आपको दिख रहा होगा। स्क्रॉल करके नीचे कर लीजिएगा अगर मोबाइल में देख रहे हैं तो। कुछ लोगों का ये भी परेशानी है कि सर डाउनलोड नहीं हो रहा है ADMIT CARD, फ़ोन पे भी बात जैसे बातचीत हो रहा है कि सर ADMIT CARD डाउनलोड नहीं हो रहा है, उसमें केवल इन्फॉर्मेशन दिया गया है कि यहाँ मेरा एग्जाम है। देखिए यहाँ पे ADMIT CARD डाउनलोड करके एक साइन आता है, ADMIT CARD करके लिख के आता है। जब भी देखिएगा क्लिक कीजिएगा तो ADMIT CARD लिख के आता है, वहाँ क्लिक कर दीजिएगा तो डाउनलोड हो जाएगा आपके ब्राउजर में। नीचे वाले पे भी क्लिक कर दीजिएगा तो पीडीएफ के रूप में डाउनलोड हो जाएगा आपका ब्राउजर में। अगर कुछ परेशानी होता है तो आप साइबर कैफे का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए तो ये हो गया आप, जो एप्लीकेशन, जो भी ADMIT CARD डाउनलोड होने में परेशानी है उसके विषय में। ये है आपका MOCK TEST URL LINK, इस पे आप क्लिक करेंगे तो MOCK TEST दे सकते हैं। MOCK TEST के बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे क्योंकि ये वीडियो विशेष रूप से MOCK TEST से ही संबंधित है। जब आप मोबाइल पे भी खोलेंगे तो इस तरह का खुल के आएगा, लेकिन थोड़ा सा अलग दिखता है उसमें। फिलहाल हम आपको दिखा देते हैं। ये है आपका, यहाँ पे देखिए सिस्टम नंबर लिखा गया है, यहाँ जो नाम वगैरह है वो चीज़ लिखा गया है। यहाँ पे आपका लॉगिन में आपका ये जो ये है, मतलब ये नंबर लिखा गया है, ये आपका पासवर्ड लिखा गया है और यहाँ साइन इन पे क्लिक करेंगे। जब आपका होगा तो यहाँ पे नंबर जो बताया जाएगा वो होगा, यहाँ जो पासवर्ड बताया जाएगा वो होगा, या तो फिल होगा नहीं तो आपको फिल करवाया जाएगा। इसके लिए आपको जो भी इंस्ट्रक्टर होंगे, जो भी वहाँ पे होंगे, शिक्षक वीक्षक जो भी होंगे, वो आपको बताएँगे यहाँ पे ये डालना है, ये डालना है, नहीं तो ये फिल होगा ऑटोमेटिक।
केवल आपको साइन इन पे क्लिक करना है, केवल आपको देखना है ये फोटो मेरा है ना, ये नाम मेरा है ना, यानी जो यहाँ पे डिटेल्स है सब्जेक्ट वगैरह जो डिटेल्स दिया गया ये सही है या नहीं, ये इन्फॉर्मेशन आप जांच लीजिएगा। जैसे जॉन स्मिथ है, ये को टेस्ट देने के लिए जब भी खोलिएगा तो इस तरह का मिलेगा, तो ये डिटेल्स वहाँ पे जरूर एक बार देख लीजिएगा आपसे मिलता जुलता है कि नहीं फोटो वगैरह। उसके बाद आप क्या करेंगे, सिंपली यहाँ जैसे ही स्टार्ट करने के लिए कहा जाएगा कि आप साइन इन पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे इंस्ट्रक्टर जो रहेंगे, जो भी आईटी टीम वगैरह रहेगी, बोलेंगे कि टाइम हो गया है, साइन इन पे क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं, इनके पास नया विंडो खुल के आया जो आपके सामने है, जो भी लाइव हो रहा है ये सारा चीज़। और यहाँ पे इस तरह का विंडो खुल के आएगा और ये पूरा केयरफुली आपको पढ़ने के लिए कहा जाएगा, ये तो पूरा केयरफुली आप पढ़ लीजिएगा। इसको हिंदी में हम कर देते हैं लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होगा, मे बी हिंदी में तो पूरा कुछ नहीं लिख के आ रहा है, जो ऊपर वाला है कुछ लिख के हिंदी में नहीं आया, लेकिन इनको हिंदी में यहाँ डाला है इन्होंने, तो हिंदी दे देना चाहिए, लेकिन दिया नहीं है इन्होंने। वैसे हम बता देते हैं। और total duration of examination is 150 minutes, यानी टोटल जो टाइम है वो 150 मिनट का है। 150 मिनट हो गया कितने घंटे, दो घंटे, आधे घंटे, यानी ढाई घंटे का आपका एग्जाम होने जा रहा है। इसके बाद लिखा है the clock will be set at the server, जो क्लॉक होगा वो सर्वर पर सेट रहेगा। वन टू थ्री मतलब 149 से वो धीरे धीरे घसकते हुए नीचे आएगा, ऑटोमेटिक वो घटता हुआ आएगा, सर्वर पे सेट रहेगा। इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें लिखे गए हैं। When time reaches zero the examination will be end by itself, you will not be required to end या सबमिट योर एग्जामिनेशन, यानी आपको सबमिट वगैरह के करने की ज़रूरत नहीं है, रिक्वायर्ड नहीं है, ऑटोमेटिक वो सबमिट हो जाएगा जैसे ही वो जीरो होगा, जैसे ही जीरो पे पहुंचेगा तो। तो अपना जो भी आपको देखना है वो सारी चीज़ देख लीजिएगा। नीचे में लिखा गया है आपके पास ये, और साथ में यहाँ पे लिखा गया था display in the remaining time available for complete, ये तो हम आपको लाइव दिखा देंगे कहाँ पे स्क्रीन में है, राइट कॉर्नर पे ये दिखा रहे हैं। यहाँ पे ये देखिए, ये जो कलर है you have not visited the question yet, यहाँ ये इस तरह देखिए हम आपको डायरेक्ट समझा देते हैं, इस तरह कलर अगर आपका बन के आया है यानी यहाँ पे आप नहीं पहुँचे हैं। अगर आप इस तरह इस तरह का कलर कहीं क्वेश्चन पे बन के आता है तो you have not answer the question, इस क्वेश्चन का आंसर आपने नहीं दिया है। इस तरह का बन के आता है यानी आपने आंसर दिया है। और इस तरह का कलर बन के आता है you have not answer the question but have mark the question for review, इस तरह का आएगा कि रिव्यू करने के लिए है, मार्क्ड फॉर रिव्यू। ये भी आपका the question answer the answered, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर दिया गया है लेकिन मार्क फॉर रिव्यू, लेकिन मार्क किया गया है रिव्यू करने के लिए, यानी हारा है इस तरह का। तो ये सारी चीज़ आपको समझना चाहिए, ये सारी चीज़ आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, ज़्यादा टाइम लगेगा, लेकिन जो भी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन है वो हमने आपको बता दिया। और साथ में लाइव हम देखेंगे। और यहाँ सबसे महत्वपूर्ण एक और जानकारी आपको जानना चाहिए, कि आपका जो है, अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं देते हैं, सेव नहीं करते हैं, तो उसका आंसर वो नहीं काउंट करेगा। तो सबसे ज़रूरी है कि सेव एंड नेक्स्ट जरूर करें। जब भी किसी क्वेश्चन का आंसर दें, टिक करें, गोल सा बना रहेगा रिस्पॉन्स जिसमें देना है आपको, लाइव हम दिखाएंगे अभी, तो वहाँ पे आपको टिक करना है गोले को, और गोले को टिक करने के बाद आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। और ये मार्क फॉर रिव्यू वगैरह ये सारी चीज़ आप बाद में चेक कर सकते हैं। और क्लियर रिस्पॉन्स करने के लिए भी कहा गया, या दूसरा बटन चूज भी कर सकते हैं। ये सारी चीज़ हैं, आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। और चलते हैं हम नेक्स्ट करते हैं। यहाँ पे आपका इन्फॉर्मेशन फ़ोटो वगैरह दिख रहा है, नाम और फोटो। यहाँ पे हम नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट करने के बाद ये आपका दिख रहा है कि क्या क्या है इसमें महत्वपूर्ण निर्देश। ये इंग्लिश में है, हम इसे कर देते हैं हिंदी, वैसे कोई हिंदी में है ही, तो यहाँ हो गया हिंदी। हिंदी होने के बाद उम्मीदवारों को एमसीक्यू, एमसीक्यू मतलब हो गया आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होता है, यानी एक क्वेश्चन होगा, चार ऑप्शन होंगे और चार विकल्प दिए गए, उनमें से कोई एक ही सही उत्तर होगा। प्रत्येक सही उत्तर के लिए उम्मीदवारों को एक अंक दिए जाएंगे। सभी सवालों का जो प्रयास नहीं किया गया शून्य अंक दिए जाएंगे, यानी जिसका उत्तर नहीं दीजिएगा उसका शून्य अंक दिया जाएगा। और जो इस तरह का जो बटन है उसी पे क्लिक करना है, ये तो हम आपको दिखाएंगे ही। और ये आगे है डेढ़ सौ मिनट का होगा, और जो ये हैं इनके लिए दो सौ मिनट का होगा। इसके आगे उम्मीदवार किसी भी प्रश्न, किसी भी समय एक प्रश्न से दूसरे प्रश्न पे जा सकते हैं, किसी भी समय एक प्रश्न से क्या कर सकते हैं, दूसरे प्रश्न पे आराम से जा सकते हैं। उम्मीदवारों को परीक्षा शुरू होने के बाद बायो ब्रेक की अनुमति नहीं होगी। उम्मीदवारों को बायोमेट्रिक पंजीकरण के बाद ही उपस्थिति पत्रक में हस्ताक्षर करना होगा। बायोमेट्रिक होगा उसके बाद ही पंजीकरण, जो बायोमेट्रिक पंजीकरण रजिस्ट्रेशन जो हो जाएगा उसके बाद ही उपस्थिति पत्रक में हस्ताक्षर करना है आपको। इसको कर देते हैं हम क्या, हिंदी। आप भी यहाँ से लैंग्वेज जैसे बताया जा रहा है वैसे कर लीजिएगा। यहाँ पे आप हिंदी कीजिएगा और यहाँ ओके कीजिएगा। ये हिंदी में इंस्ट्रक्शन था, मे बी चेंज, यहाँ अंग्रेजी के कारण चेंज हो गया, यहाँ हिंदी कर देते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ हिंदी किया है, यहाँ हिंदी किया है, और ये सारी चीज़ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब इसको हम करेंगे I am ready to begin. इसको टिक करना है आपको, याद रखिएगा। ये इंग्लिश में भी रहेगा तो कोई बात नहीं है। ये देखिए ऑटोमेटिक चेंज हो रहा है, ये सब नहीं होना चाहिए। ये हिंदी कर देते हैं हम, ये पढ़ लीजिएगा, इसको टिक कीजिएगा। उसके बाद I am ready to begin, इसको करने के बाद आपका शुरुआत होगा ऑनलाइन टेस्ट। ये आपके सामने खुलेगा, किस तरीके से प्रश्न आएंगे आपके सामने।
इस तरीके से आपके प्रश्न आएंगे। आप हिंदी भी करना, हिंदी तो है ही, अगर अंग्रेजी करना चाहते हैं तो यहाँ से अंग्रेजी हिंदी कर सकते हैं। देखिए इसी क्वेश्चन का आपका अंग्रेजी भी आ गया। अब इसी क्वेश्चन का अगर हम हिंदी चाहते हैं तो हिंदी आ जाएगा, यहाँ से बाद में भी आप चेंज कर सकते हैं। तो ये कोई बड़ा मैटर नहीं है। टाइम के बारे में हमें बताना था, टाइम आपके सामने ये चल रहा है, आपके सामने ये चल रहा है टाइम, ये आपका घटता हुआ घट रहा है, देख सकते हैं आप। ये जो है सेकंड आपका घट रहा है, एक सौ उनचास आपका मिनट है, ये घटते हुए अड़तालीस हो जाएगा। ये देखिएगा ये घटते हुए रहेगा तो आपको घड़ी वगैरह की ज़रूरत नहीं है। ये है आपका इन्फॉर्मेशन, ये है आपका फोटो, ये है जॉनी स्मिथ, यानी आप, यानी जब आप देंगे तो आपका नाम होगा। ये है क्वेश्चन पेपर। क्वेश्चन पेपर भी एक चीज़ दिया गया है, मतलब पहली बार हमने देखा ये व्यू इंटायर क्वेश्चन, जो भी सारे प्रश्न हैं वो इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ये सारे क्वेश्चन आ गए, ये सारे क्वेश्चन कि करेक्ट आंसर is ये दिया गया है, लेकिन वहाँ पे कुछ और लिखा जा सकता है। नेगेटिव मार्क्स नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, जो भी आप आंसर सेलेक्ट करेंगे वो चीज़ आएगा यहाँ पे। ये सारी चीज़ देख सकते हैं। इन्होंने कुछ कोड लिख के इस पर रखा है, ये सारे कोड मेरे ख्याल से नहीं आएंगे, शायद उन्होंने ऐसे मार दिया है कोड। तो ये टोटल हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे दिखा रहा है कि ये क्वेश्चन पेपर आपका हो गया, देख सकते हैं इसको। वहाँ पे आपके टोटल आएंगे डेढ़ सौ प्रश्न, चिंता मत कीजिए। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन था आपका पता चल गया, हिंदी इंग्लिश वाला ये क्लियर हो गया। आपको क्या करना है, ये क्वेश्चन पेपर आपको देखना नहीं है, आप अपने इस पे ध्यान दीजिएगा। मैं जैसे हिंदी कर देता हूँ तो इस पे क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, क्योंकि ये टाइम देखिए अड़तालीस हो गया ना, तो ये टाइम का इस्तेमाल करना है आपको। यहाँ पे मैं बता दूँ टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट ऐसे लिखा गया है, हो सकता है यहाँ पे कुछ और नाम दिया जाए, जो रीजनिंग वगैरह है फिफ्टी जो क्वेश्चन होते हैं वो दिया जाए लिखा हुआ। यहाँ पे कोर सब्जेक्ट है, यानी जो आपके हंड्रेड क्वेश्चन है वो यहाँ से शुरुआत हो गया, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन। अगर यहाँ पे आपको नंबरिंग देखना है तो देखिए मेरा माउस जहाँ जा रहा है वहाँ देखिए यहाँ पे ये टोटल आपके क्वेश्चन यहाँ पे दिखें दिखेंगे, टोटल हंड्रेड के हंड्रेड है यहाँ पे। जब यहाँ क्लिक करेंगे तो उससे संबंधित क्वेश्चन आपको दिखेंगे। मे बी ये फिफ्टी होना चाहिए, ये देखिए फिफ्टी है, यानी जो आपका may be teacher eligibility test दे दें या रिजनिंग एवं अन्य दक्षता जो होता है वो लिखें। और ये कोर सब्जेक्ट है तो आपका सब्जेक्ट भी लिखा जा सकता है या कोर सब्जेक्ट लिखा जा सकता है। तो यहाँ पे जब क्लिक कीजिएगा तो ये पचास क्वेश्चन आएंगे आपके, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आपका सब्जेक्ट के क्वेश्चन आएंगे। तो इस तरीके से आपका बना हुआ रहेगा। और ये दोनों समझ गए, अब ये भी समझ गए, टाइम समझ गए, ये समझ गए। ये हम आपको बताएंगे अभी थोड़ी देर में कि ये किस तरह इस्तेमाल करना है। जि, जि, वैसे बता देते हैं जिस क्वेश्चन पे जाना है उस क्वेश्चन पे जा सकते हैं इस पे क्लिक करके। अब यहाँ पे कुछ और ऑप्शन दिया, mark for review and next. ये मान लीजिए ये आंसर दे दिए, जो पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है, तो मान लीजिए गलत दे देते हैं, मान लीजिए सिलीगुड़ी दे देते हैं और हमको याद नहीं आ रहा है, लेकिन हमको पता है कि हमको याद आ जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या किए, mark for review and next कर दिए।
ठीक है, अब इसका देखिए हमने आंसर तो दिया है, देखिए यहाँ पे हमने आंसर तो दिया है, लेकिन इसको रिव्यू के लिए रखे हैं तो ये इस तरह का टिक बन के रहेगा। ठीक है, और यहाँ पे देखिए ये काउंटिंग भी कर रहा है, नॉट विजिटेड 98। तो अगर ये काउंटिंग में भी ये वर्क करे, अगर ये काउंटिंग करके आपको दिखा रहा है तो बहुत बढ़िया है, ताकि आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि ये सारी चीज़ क्या है। यहाँ पे ये सारी चीज़ आपको दर्शाएगा कि कितने क्वेश्चन के आंसर दिए, क्या क्या दिए, कितने रिव्यू में है, क्या है, ये सारी चीज़ यहाँ इन्फॉर्मेशन दर्शा रहा है। जैसे मैं मान लीजिए राष्ट्रीय पशु कौन सा है ये दे देते हैं हम, मान लीजिए शेर दे देते हैं, शेर दे के हम सेव नेक्स्ट करते हैं। अगर किसी चीज़ का उत्तर पता है तो सेव और नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए एक आंसर दे, दे दिया हमने, आंसर दिया गया है और ये नॉट विजिटेड 97 लिखा गया है, एक रिव्यू में रखा है और यहाँ पे देखिए कलर भी चेंज हो रहा है। मान लीजिए इसका कुछ भी नहीं किया और हम सेव नेक्स्ट कर देते हैं, कोई भी हम उत्तर नहीं दिए तो देखिए ये इस कलर में है, नॉट आंसर्ड इस कलर में है। फिर नेक्स्ट करते हैं तो ये इसी कलर में रहता है और ये चेंज होते जा रहा है। देख रहे हैं ये कलर देखिए, अगर इसका उत्तर हम आ, शेर दे देते हैं अब और फिर हम सेव नेक्स्ट करते हैं, ये क्वेश्चन एक ही नहीं आएगा, यहाँ पे एक ही क्वेश्चन में भी ये चल रहा है, चाहे हो सकता है चेंज हो रहा है, ये क्वेश्चन आपका चेंज होते रहेगा। ये हो गया, तो यहाँ पे आपका दो उत्तर है, तो यहाँ पे देखिए काउंट करके लिख रहा है दो। ये चीज़ बहुत ही बेहतरीन बनाया गया। यहाँ पे आंसर लिख रहा है कि दो है आपका, नॉट आंसर तीन है और चौरानवे क्वेश्चन पे नॉट विजिटेड है, चौरानवे क्वेश्चन के पास हम नहीं गए हैं। और ये आपका अपना लिखेगा, जो भी होगा वो टोटल क्वेश्चन के बारे में लिखेगा। Mark for review, mark for review करने के लिए मान लीजिए इसको हम कुछ भी इंटर नहीं देते हैं और यहाँ पे मार्क फॉर रिव्यू कर देते हैं, तो देखिए यहाँ पे आ गया मार्क फॉर रिव्यू, कोई उत्तर नहीं दे रहे हैं लेकिन हम मार्क किए हैं कि बाद में दोबारा देखेंगे। अब इसमें जिस क्वेश्चन के पास जाना चाहते हैं, मान लीजिए हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे जाना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करेंगे और क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने देखिए क्वेश्चन नंबर आ गया ना, क्वेश्चन नंबर थ्री। और इसका अंग्रेजी वर्जन दे, देखना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके हम अंग्रेजी वर्जन देख सकते हैं और इसका उत्तर देना चाहें तो उत्तर भी दे सकते हैं। कोई बहुत ही बेहतरीन होता है ऑनलाइन टेस्ट और इसमें हमें नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत हो रहा होगा। मान लीजिए इस पे गए, मान लीजिए ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू हमने आंसर दे दिया पहले से शेर, लेकिन अब हमको लग रहा है शेर नहीं बाघ होना चाहिए। मतलब ये आप उस समय एग्जाम में जो भी करेक्ट आंसर लगेगा उसको टिक कीजिएगा। मान लीजिए शेर नहीं बाघ है, बाघ नहीं हाथी हो सकता है। अब आप बाद में देख रहे हैं कि क्या होना चाहिए, तो यहाँ पे क्लियर ये रिस्पॉन्स लिखा हुआ है, को क्लियर कर सकते हैं यहाँ पे आप। अब दोबारा अब आपको बाघ लगा कि बाघ हमको टिक करना है तो बाघ आप टिक कीजिएगा और सेव नेक्स्ट कर दीजिएगा, तो ये सेव ले लेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर टू का सेव हो गया। मान लीजिए क्वेश्चन नंबर फाइव का हमने उत्तर दिया है पहले से और इसको क्या करना चाहते हैं हम क्लियर नहीं करना चाहते हैं, डायरेक्ट हम लगाना चाहते हैं हाथी। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? हाथी। भले कुछ और उत्तर हो, मान लीजिए हाथी है तो हाथी को हम सेव करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आपका जब भी पाँच पे जाइएगा तो आपको क्या मिला उत्तर? अब हाथी मिला। जब यहाँ पे जाइएगा दो नंबर पे तो ये आपका क्या मिला? आपका बाघ मिला, क्योंकि हमने बाघ उत्तर दिया था। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको सारी बातें समझ में आ रही होगी, मुझे नहीं लगता कि कोई भी आपको दिक्कत हो रहा होगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो सबमिट का जो ऑप्शन है ये हाईलाइटेड नहीं है। अगर हाईलाइटेड भी रहता है तो आपको इस पर क्लिक नहीं करना, याद रखिएगा इस पर क्लिक नहीं करना। सारे क्वेश्चन का उत्तर दे के ही इस पर क्लिक कर सकते हैं, चाहे नहीं भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिक सबमिट ले लेगा ये। और यहाँ पे इंस्ट्रक्शन भी आपको दिया जाएगा, जैसे ही ये डेढ़ घंटे हो जाएंगे, मतलब 143, डेढ़ घंटे नहीं ढाई घंटे हो जाएंगे, यानी 143 मिनट से 150 मिनट जैसे ही पूरा हो जाएगा, 143 मिनट बचे हुए ये सारे पूरे हो जाएंगे, तो ये आपका ऑटोमेटिक सबमिट भी ले लेगा। लेकिन भूल से भी यहाँ क्लिक मत कीजिएगा। अगर ये अभी तो यहाँ पे लॉक्ड है, you have not required to click on submit button, the system will auto submit at the end. बहुत अच्छा लिखा गया है। अगर इस तरीके से इन्होंने बनाया कि इस पर सबमिट पे सबमिट नहीं हो तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि ये कभी-कभी ना गलती से इस पर क्लिक हो हो सकता है। तो इस अगर ये इस तरह का मैसेज वहाँ पे भी आपको शो होता है तो बहुत बढ़िया है, अगर शो नहीं होता है तो क्लिक आपको नहीं करना, सबमिट नहीं करना है। तो मुझे तो बहुत ही बेहतरीन ऑनलाइन टेस्ट लगा और मुझे नहीं लगता कि किसी भी तरह का कोई भी परेशानी होगा। इस पे वीडियो भी हमने बताया था और बताया था कि यहाँ पे आपका टाइमिंग रहेगा या हिंदी इंग्लिश रहेगा, सारा चीज़ हमने पहले बता रखा था। और ये लेकिन बहुत ही अच्छा है कि आपको दिखाई देगा कि तिरानवे क्वेश्चन का आंसर हमने अभी तक नहीं दिया है। एक जो रखा है हमने रिव्यू पे रखा है, तो यहाँ पे हम जाके दोबारा देख सकते हैं कि रिव्यू पे कौन रखा था हमने, ये रखा था। अच्छा चलो हम इसको क्या करते हैं ना, कोलकाता कर देते हैं और इसे सिर्फ नेक्स्ट कर देते हैं ताकि वो आंसर दे दे। तो देखिए जो एक दिखाई दे रहा था वो जीरो हो गया, आप देख सकते हैं ना, रिव्यू के लिए रखा था वो जीरो हो गया। एक मार्क फॉर रिव्यू, रिव्यू रखा है, इसका कोई भी उत्तर हमने नहीं दिया है, कोई भी उत्तर देने वाला नहीं वाला है, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं और इस पर हम क्या करते हैं, राजधानी कौन सा है तो यहाँ नई दिल्ली कर देते हैं और यहाँ पे सेव नेक्स्ट कर देते हैं। तो ये सेव हो गया। अब देखिए जितना भी क्वेश्चन है ना वो देख लीजिए आपके सामने है। चार आंसर हमने दे दिया। ये नॉट आंसर्ड आपका कितना है, तो नॉट आंसर तीन है, एक दो तीन। अब तीनों पे भी क्लिक करके दे सकते हैं। मान लीजिए तीसरा का आंसर दे देते हैं नई दिल्ली, और अगला चौथा का आंसर दे देते हैं कोलकाता, फिर अगला का आंसर दे देते हैं हम लोग शेयर दे देते हैं और ये कर देते हैं सेव। तो जितने भी आंसर देने थे हमें one two three four five six, छः के क्वेश्चन का आंसर हमने दिया, छः आंसर यहाँ दिखा रहा है। तिरानवे क्वेश्चन पे हम बेस्टेड नहीं है, तिरानवे क्वेश्चन पे अभी हम नहीं गए हैं। ये देखना चाहिए हमें तिरानवे क्वेश्चन का आंसर देना है, ये हमें याद रहेगा। और नॉट आंसर्ड एक क्वेश्चन है, यानी सात नंबर का उत्तर हमने नहीं दिया तो सात नंबर का नीचे हम दे देते हैं, तो ये भी आपका ग्रीन हो जाएगा। ग्रीन ही आपको डेढ़ सौ क्वेश्चन टोटल के टोटल रखने हैं। वो टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट हो या कोर सब्जेक्ट है, दोनों दोनों लेके आपका डेढ़ सौ सब्जेक्ट होगा, टोटल वन फिफ्टी क्वेश्चन होंगे, सारे के आंसर आपको देने हैं।
और यहाँ पे देखिए ये सारी चीज़ दिखा रहा है, नॉट आंसर्ड एक ही क्वेश्चन है जिसमें हम क्वेश्चन नंबर एट पे हैं, आप आंसर दे दिए हैं सात, सातों के साथ ऊपर में दिए हैं और कोई भी मार्क अभी हम नहीं किए हैं रिव्यू के लिए, इसके लिए नहीं किए। तो बहुत ही बेहतरीन बना हुआ है। और क्लियर रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स भी अगर आप नहीं करते हैं, मान लीजिए इसको हम क्लिक करके मार्क फॉर रिव्यू करते हैं और दोबारा इस क्वेश्चन पे आते हैं और इसका उत्तर अगर हम नहीं देना चाहते, क्लियर रिस्पॉन्स भी कर सकते हैं कि क्लियर कर दे, कोई ऑटोमेटिक ये क्लियर कर देगा, लेकिन अगर हम नहीं करना चाहते हैं तो आप कोई दूसरा भी उत्तर ये ले सकते हैं, दूसरा उत्तर ले सकते हैं आराम से। इसे सेव नेक्स्ट कर देंगे तो ये ले लेगा। दोबारा आठ नंबर पे जाइएगा तो जो हमने उत्तर चुना था वही है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से आप कर सकते हैं। और ये चीज़ मुझे लगा थोड़ा सा बहुत ही अच्छा, अगर ये प्रिंट करके हमें क्वेश्चन पेपर दे दे तो कोई दिक्कत होगा ही नहीं, लेकिन मुझे आशा है कि अगर प्रिंट करके नहीं देते हैं तो जब आपका आंसर की आता है तो ये आपको क्वेश्चन आंसर के साथ ज़रूर मिल जाएगा। ये क्वेश्चन आंसर के साथ आपको ज़रूर मिलेगा टोटल ये कोर्स सब्जेक्ट। देखिए यहाँ पे दोनों चीज़ का इन्होंने बना रखा है कि पहले का जो है, पहले one two three four five six seventy fifty तक है, यहाँ पे कोर्स सब्जेक्ट आपका टोटल हंड्रेड है। नीचे देखिए कोर्स सब्जेक्ट आपका टोटल हंड्रेड है, यानी पचास क्वेश्चन आपका ऊपर में दिया गया है और आपका सौ क्वेश्चन आपका नीचे में दिया गया है। पचास क्वेश्चन यहाँ तक और नीचे में आपका सौ क्वेश्चन दिया गया, तो यहाँ पे भी सारे क्वेश्चन का ये दिया गया है कि आप बाद में भी इसे देख सकें। तो बहुत ही अच्छे तरीके से ये बनाया गया है। मुझे मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत इसमें होना चाहिए। अगर आपका सिस्टम जो मिला हुआ है बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, जो भी प्रॉपर उसमें सारी चीज़ दिए गए हैं वो अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत आपको होगा। यहाँ पे अगर हम जाते हैं टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट पे तो ये हो जाएगा फिफ्टी। देखिए उनचास क्वेश्चन आपका दिखा रहा है। कोर्स सब्जेक्ट पे हम क्लिक किए थे इसीलिए ये सौ दिखा रहा है। तो कोर्स सब्जेक्ट पे जब भी जाइएगा तो सौ दिखाई देगा। और टीचर एलिजिबिलिटी जो टेस्ट करके लिखा है, यानी अन्य दक्षता जो होता है आपका, जो रीजनिंग में क्वेश्चन होते हैं, शिक्षण कला के जो क्वेश्चन होते हैं, जिसे हम मतलब शिक्षण कला एवं अन्य दक्षता के नाम से जानते हैं, उसके ये 50 क्वेश्चन है, वही उनचास आपका दिखा रहा है। उनचास क्वेश्चन पे नॉट वेस्टेड है क्योंकि पहला क्वेश्चन पे हम हैं, और आंसर्ड नॉट आंसर्ड एक है। ये सारी चीज़ आपके दिखाई दे रहे हैं और आपके ये दिख भी रहे हैं। तो बहुत ही बेहतरीन बना हुआ है, मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत होगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, मोबाइल पे भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन मोबाइल पे इतने अच्छे तरीके से नहीं दिखेगा। अब और कोई प्रश्न है? मुझे तो नहीं लगता कि और कोई प्रश्न होगा। ये जैसे ही वन थर्टी एट दिख रहा है, इससे ज़्यादा होगा, मतलब जैसे ही वन थर्टी एट मिनट जो ये बचा हुआ है ये कम हो जाएगा तो सबमिट हो जाएगा। अब वो बात आती है प्रिपरेशन की, सब्जेक्ट वाइज प्रिपरेशन कैसे करना है, तो इसके विषय में हम डिस्कस कर लेते हैं थोड़ी देर के बाद। अगर हम कोशिश करेंगे कि इसका हम आपसे एक बार बातचीत करके इसे क्लोज कर लें प्रिपरेशन के बारे में भी, क्योंकि बहुत कम दिन बचे हुए, इसमें आप क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे चर्चा चल रही थी, लास्ट में हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं कि एग्जामिनेशन सेंटर जो पटना के निवासी जो गर्ल भी हैं उनका भी कहीं और दे दिया गया है, पूर्णिया वगैरह दे दिया गया है, बहुत दूर दूर दे दिया गया है।
तो जो पटना के होम है तो होम सेंटर किसी का नहीं दिया गया, बहुत परेशानी है, ये तो है, सबको परेशानी है। अब इस पे इस पे आप लोगों का आ रहा है कि सर क्या होना चाहिए क्या नहीं, अब इस पर देखिए आप लोग जो कहिए वैसा होता रहेगा। फिलहाल जो भी इन्फॉर्मेशन था वो हमने आपको दिया। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।